अंबाला में सिलिंडर से गयस चोरी घर के ब्लैक में बेचने वाले गिरोहों का परदा फास हुआ है CID अंबाला ने रेट करते हुए 35 अवैद गयस सिलिंडर बराबत किये CID ने मौके से 3 आरोपियों को भी पकड़ा है जानकारी देते हुए खादिया पूर्ते विभाग के इंस्पेक्टर ने बताया कि इस कारवाई को गुप सूचना के आधार पर अंजाम दिया गया जानकारी मिली थी कि अंबाला सिटी में खना पैलेस के पास एक डेरी में सिलेंडर से गयस चोरी करके बेचवा जा रहा है जिसके चलते विशेश टीमों का गठन किया गया और खादिया पूर्ते विभाग के अधिकारियों के साथ तीम ने संयुक तुरूप से रेड की हर सिलेंडर से दो किलो तक गयस चोरी करने के आरोप हैं आपको बता दें खादिया पूर्ते विभाग की इंस्पेक्टर बिर्मा देवी और इंस्पेक्टर भुपेंद्र सिंग ने मौके पर सिलेंडर की बारीकी से जांच की जांच में सामने आया कि आरोपी भरे हुए सिलेंडर से डेड से दो किलो गयस चोरी करते थे और खाली सिलेंडर को भर कर उसे ब्लाक में बेचते थे टीम ने मौके से 35 सिलेंडर बरामक किये हैं, इन में एक कमर्शियल समेथ 35 HP भारत और इंडियन गैस के सिलेंडर शामिल थे। वहीं ये भी सामने आया है कि ये धन्दा पिछले काफी लंबे समय से चुर रहा था। इसके अलावा भी स्लेंडर मिले हैं, पर प्रूप है वो हिंदूस्तान पेट्रोलियम का ये मिला है। इसके एक भुक मिली है, जिसमें वो रिफिल के खटते हैं। वहीं जब गैस चोर राम सिंग से इस बारे में पूछा गया, तो वो कोई संतोष जनक जवाब नहीं दे पाया। बस बार-बार यही कहता रहा कि मुझे इस बारे में कुछ नहीं पता। इसके बारे में निबाता है। इसके बारे में निबाता है। यहां पर रेट कर 45 सिलिंडर बरामत करते हुए विभाग ये कारवाई की थी। लेकिन आरोपी फिर सक्रिय हो गए, टीम ने अंबाला के नया गाउन निवासी, रामप्रस्वाद, पंजाब के गाउन दड़वा निवासी, मलकीत सिंग और हीरा नगर अंबाला सिटी निवासी सुख्चैन सिंग को पकड़ा है, आरोपियों को पुलिस चौकी नंबर 3 में स झाल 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